नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC paper leak के मुख्य आरोपी से 15 दिन में मांगा जवाब। Bihar में बिजली के बिल में हो सकती है बड़ी कटौती। दुनिया के सबसे बड़े athletics प्रतिभा खोज प्रतियोगिता की मेजबानी Bihar के पास। महाधिवक्ता ललित किशोर ने दिया इस्तीफा। अब टेस्ट में अपना जलवा दिखाएंगे Ishan kishan. इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BPSC paper leak के मुख्य आरोपी से 15 दिन में मांगा जवाब। Bihar लोक सेवा आयोग की प्रारंभिक परीक्षा के paper leak मामले में मुख्य आरोपित डीएसपी रंजीत कुमार रजक के खिलाफ राज्य सरकार के द्वारा विभागीय कार्रवाई शुरू कर दी गई है। बता दें कि गृह विभाग के द्वारा मुख्य आरोपित के खिलाफ आदेश जारी करते हुए पंद्रह दिनों के अंदर लिखित जवाब मांगा गया है, जिसके बाद ही उनके द्वारा दिए गए जवाब की गृह विभाग के द्वारा अपने स्तर पर समीक्षा कर आगे की कार्रवाई की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले की जांच ईओयू के द्वारा की जा रही है। मालूम हो कि मुख्य आरोपित रजक को सरकार के द्वारा पहले ही निलंबित कर दिया गया था। फर्जी नियोजित शिक्षक फिर से निगरानी की रडार पर। एक बार फिर से निगरानी विभाग के द्वारा फर्जी नियोजित शिक्षक को लेकर अपनी कार्यवाही तेज कर दी है। बता दें कि निगरानी अन्वेषण ब्यूरो के द्वारा शिक्षा विभाग को निर्देश दिया गया है कि Bihar में शेष बचे अस्सी हजार पाँच सौ अठारह शिक्षकों के सभी प्रमाण पत्र व मेधा सूची के फोल्डर जमा करें। दरअसल दो हजार चौदह में रंजीत पंडित नामक एक व्यक्ति के द्वारा उच्च न्यायालय पटना में फर्जी तरीके से बने शिक्षकों को लेकर लिखित शिकायत दर्ज की गई थी, जिसके बाद कोर्ट के द्वारा निगरानी अन्वेषण ब्यूरो के लिए आदेश जारी करते हुए कहा गया था कि वे राज्य के सभी नियोजित शिक्षकों के शैक्षणिक प्रमाण पत्र व मेधा सूची की जांच करें। इसी के तहत ब्यूरो के द्वारा दो हज़ार पंद्रह से राज्य के सभी नियोजित शिक्षकों के सर्टिफिकेट की जांच शुरू कर दी गई। Gram Panchayat ग्राम कचहरियों में Lok Prahari भ्रष्टाचार पर लगाएंगे रोक। Bihar सरकार के पंचायती राज विभाग के द्वारा Gram Panchayat, पंचायत समिति, जिला परिषद और राज्य की ग्राम कचहरियों में होने वाले भ्रष्टाचार को रोकने के लिए राज्य के सभी प्रमंडलों के कमिश्नरों को Lok Prahari घोषित किया गया है। बता दें कि पहले इन सभी चीजों से जुड़ी सुनवाई पंचायती राज विभाग के द्वारा पूरी की जाती थी। बता दें कि पंचायती राज विभाग के द्वारा लिए गए इस निर्णय से अब किसी नागरिक को किसी संस्था के खिलाफ शिकायत करने के लिए राजधानी पटना नहीं पहुंचना पड़ेगा। वे अब सीधे अपनी शिकायतें प्रमंडलीय आयुक्त के पास जाकर कर सकते हैं। हालांकि इन योजनाओं की मॉनिटरिंग भी समय समय पर आयुक्त के द्वारा की जाएगी। राजधानी पटना बनेगा फव्वारों का शहर। बीते दिन शुक्रवार को पटना के हिंदी भवन में पटना नगर निगम के नवनिर्वाचित पार्षदों के शपथ ग्रहण के दौरान पटना की नवनिर्वाचित मेयर सीता साहू ने कहा कि काम की कोई जात नहीं होती। जनता ने मुझे मेरे पिछले पांच सालों के काम को देखते हुए चुना है, तो इसलिए मैं आमजनों के विकास का काम करूंगी और जनता की उम्मीदों पर खरा उतरने की कोशिश करूंगी। उन्होंने कहा कि अब राजधानी को न केवल स्वच्छ, सुंदर और हरा भरा बनाया जाएगा, बल्कि अब राजधानी फाउंटेन सिटी यानी कि फव्वारों का शहर भी बनेगा। उन्होंने यह भी कहा कि वे सरकार से नगर निगम के कार्यों के लिए अधिक राशि की मांग करेंगी।
दुनिया के सबसे बड़े athletics प्रतिभा खोज प्रतियोगिता की मेजबानी Bihar के पास। Bihar राज्य खेल विकास के प्राधिकरण के महानिदेशक रवि नंदन शंकरन के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Bihar को दुनिया के सबसे बड़े athletics प्रतिभा खोज प्रतियोगिता की मेजबानी करने का मौका दिया गया है। बता दें कि यह पहली बार होगा जब Bihar को चार दिवसीय अठारहवीं वार्षिक प्रतियोगिता national inter district junior athletics meet का आयोजन करने का मौका दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस प्रतियोगिता का आयोजन Bihar की राजधानी Patna में 9 से 12 फरवरी तक की जाएगी। मालूम हो कि इस प्रतियोगिता में लगभग 600 जिलों से आए 7000 खिलाड़ी और 1500 के लगभग प्रशिक्षक तथा मैनेजर शामिल होंगे। Patna विवि के अर्थशास्त्र विभाग के खाते से पैसे निकाले जाने वाले प्रबंधन के खिलाफ हुई प्राथमिकी दर्ज। आठ क्लोन चेक के माध्यम से जालसाज के द्वारा Patna विश्वविद्यालय के अर्थशास्त्र विभाग के खाते से सात लाख छप्पन हजार छह सौ रुपए की निकासी की गई, जिसके बाद इस मामले के खिलाफ अर्थशास्त्र विभाग के विभागाध्यक्ष सरोज सिन्हा ने पीरबहोर थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई और फिलहाल अभी थाने के द्वारा इस मामले पर जांच पड़ताल की जा रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अर्थशास्त्र विभाग का खाता विश्वविद्यालय के कैंपस स्थित इंडियन बैंक में है। मालूम हो कि इस बात की जानकारी तब मिली जब विभाग के द्वारा किसी व्यक्ति को दो लाख रुपए का चेक दिया गया था और जब वह व्यक्ति चेक भजाने की कोशिश कर रहा था तब पता चला कि खाते में रुपए नहीं है। Bihar में बिजली के बिल में हो सकती है बड़ी कटौती। बीते दिन शुक्रवार को एसईसीआई के महाप्रबंधक अतुल कुमार नायक और Bihar state power holding company के पावर management सेल के मुख्य अभियंता अभिजीत कुमार के बीच एकारनामा पर हस्ताक्षर किया गया ताकि अगस्त 2024 से अगले 25 सालों तक Bihar को 600 मेगावाट की बिजली solar energy corporation of India यानी कि एसईसीआई के द्वारा आपूर्ति की जा सके। होल्डिंग कंपनी के सीएमडी संजीव हंस के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार Bihar विद्युत विनियामक आयोग ने डिस्कॉम कंपनियों के द्वारा एसईसीआई से दो दशमलव पाँच शून्य रुपए की दर से 600 मेगावाट सौर ऊर्जा की खरीद की मंजूरी दी है। वहीं 600 मेगावाट बिजली मिल जाने से Bihar केंद्र सरकार के अक्षय ऊर्जा के निर्धारित अपने लक्ष्य को आसानी से पूरा कर सकेगा। महाधिवक्ता ललित किशोर ने दिया इस्तीफा। महाधिवक्ता ललित किशोर ने अपने पद से इस्तीफा देते हुए अपना त्याग पत्र राज्य सरकार को भेज दिया है। बता दें कि Patna हाईकोर्ट में राज्य सरकार का पक्ष रखने के लिए नियुक्त किए गए थे। हालांकि अब तक इस बात की जानकारी सामने नहीं आ पाई है कि उन्होंने त्याग पत्र किस कारण से दिया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इनकी नियुक्ति इकतीस जुलाई 2017 में राज्य सरकार के द्वारा Patna हाईकोर्ट में इक्कीसवें महाधिवक्ता के रूप में की गई थी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने नीतीश कुमार पर लगाया आरोप। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने पार्टी प्रदेश मुख्यालय में प्रेस वार्ता को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर आरोप लगाते हुए कहा है कि नीतीश कुमार दरभंगा में बनने वाले एम्स में अडंगा लगा रहे हैं। मुख्यमंत्री नहीं चाहते कि दरभंगा में एम्स का निर्माण जल्द हो, इसलिए वे एक बार फिर से एम्स के लिए दरभंगा मेडिकल कॉलेज के बाहर जमीन देने की बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि अब तक छह वर्ष बीत गए हैं, लेकिन एम्स का निर्माण नहीं हो पाया। एम्स के लिए राशि का आवंटन किए भी दो साल बीत चुका है, लेकिन मुख्यमंत्री के विकास विरोध रवैये से एम्स का निर्माण नहीं किया जा सका है, जबकि अब तक पंजाब के भटिंडा समेत कई जगहों पर एम्स का निर्माण किया जा चुका है।
Chirag Paswan जा रहे दो देशों की विदेश यात्रा पर। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag पासवान लोकसभा स्पीकर ओम बिरला की अध्यक्षता में भारत के एक प्रतिनिधि मंडल के साथ दो देशों के विदेश यात्रा पर जा रहे हैं। बता दें कि यह जिन दो देशों की यात्रा पर जा रहे हैं उनमें केन्या और तंजानिया देश शामिल है। मिली जानकारी के अनुसार chirag पासवान इन दोनों देशों के दौरे 16 से 21 जनवरी तक करेंगे। इस दौरान वे विभिन्न कार्यक्रमों में हिस्सा भी लेंगे और साथ ही प्रतिनिधि मंडल में अपनी बात भी रखेंगे। बता दें कि इस बात की जानकारी chirag पासवान के द्वारा ट्वीट कर दी गई है। इस यात्रा को लेकर यह उम्मीद की जा रही है कि वहां भारत और दोनों देशों के बीच विविध प्रकार के राजनीतिक रिश्तों पर चर्चा हो सकती है। सुशील मोदी ने नीतीश कुमार को लेकर कही ये बात। बीते दिन देर शाम बीजेपी सांसद सुशील कुमार मोदी बक्सर पहुंचे, जहां उन्होंने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर प्रतिमा के नीचे मौन व्रत पर बैठे स्थानीय बीजेपी सांसद अश्विनी चौबे से मुलाकात की और सादे कागज पर लिखकर उनसे बातें भी की। इस दौरान उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए कहा कि मुख्यमंत्री अविलंब 2022 के सर्किल रेट से किसानों की जमीन की मुआवजा का भुगतान करने का आदेश करें, क्योंकि यह अधिकार सरकार में शामिल किसी भी पार्टी के पास नहीं है और न ही भाजपा के पास। इसका आदेश केवल सरकार के मुखिया ही दे सकते हैं। अगर उन्होंने किसानों के जायज मांग को स्वीकार नहीं किया तो भविष्य की परियोजनाओं को लागू करने में मुख्यमंत्री को कठिनाई होगी। लालू यादव के खिलाफ मुकदमा चलाने को गृह मंत्री ने सीबीआई को दी अनुमति। गृह मंत्रालय के द्वारा सीबीआई को अनुमति देते हुए कह दिया गया है कि लालू प्रसाद यादव के खिलाफ जमीन के बदले नौकरी घोटाले में मुकदमा चलाया जा सकता है। इस बात की जानकारी सीबीआई के एक वरिष्ठ अधिकारी के द्वारा दी गई है। बता दें कि अधिकारी ने जानकारी देते हुए बताया कि गृह मंत्रालय के द्वारा मंजूरी दिए जाने के बाद एजेंसी ने दिल्ली के राउज एवेन्यू स्थित विशेष अदालत में इसे जमा भी कर दिया गया है, जिसके बाद अब लालू यादव, राबड़ी देवी और मीसा भारती समेत सोलह आरोपियों के खिलाफ मुकदमा चलाने का रास्ता साफ हो गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले को लेकर 2022 में लालू यादव, राबड़ी देवी और मीसा भारती समेत 16 आरोपियों के खिलाफ चार्जशीट दायर की गई थी। Papu Yadav ने शिक्षा मंत्री पर कसा तंज। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने शिक्षा मंत्री के द्वारा रामचरितमानस पर दिए गए बयान को लेकर उन पर तंज कसते हुए कहा है कि राम तुलसीदास कृत जो रामायण लिखे गए हैं, किसी लाइन पर सवाल खड़ा हो सकते हैं, विचारों पर खड़ा हो सकते हैं, लेकिन राम के कैरेक्टर पर नहीं। उन्होंने कहा कि कोई पार्टी दल का व्यक्ति गलत हो सकता है, लेकिन महापुरुष नहीं। लेकिन आपको जब एजुकेशन मिनिस्टर बनाया गया है तो BPSC का paper leak हो रहा है, आप उसे रोको। जो यूनिवर्सिटी का कैलेंडर तीन साल चार साल बैक जाता है उसको सही करो। प्राइवेट स्कूल पर बंदिश लगाकर सरकारी स्कूल के निर्माण के लिए लाया गया है उसे देखो। शिक्षा मंत्री को अपने जबान पर कंट्रोल रखना चाहिए। अब टेस्ट में अपना जलवा दिखाएंगे Ishan kishan. Bihar के लाल Ishan kishan अब टेस्ट मैचों में अपना जलवा दिखाते नजर आएंगे। बता दें कि न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाले टेस्ट मैच के लिए ऋषभ पंत की जगह पर Ishan kishan का चयन किया गया है। मालूम हो कि यह पहली बार होगा जब Ishan kishan टेस्ट मैच खेलते नजर आने वाले हैं। इस टेस्ट मैच में Ishan kishan मुख्य विकेटकीपर के रूप में डेब्यू कर रहे हैं। हालांकि टीम में एक अतिरिक्त विकेटकीपर के रूप में के एस भरत का चयन किया गया है। वहीं इस बार इस टेस्ट टीम में सूर्य कुमार यादव को भी मौका दिया गया है।
जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है शरद यादव, नुसरत बन्नू, शंकर मुखिया, नुन्नू गोलू कुमार, असरफी मंडल, बिट्टू सिंह, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, मोहम्मद नौशद राजा, रविशंकर, मुटू रंगीला, दिनेश मच, प्रिंस कुमार मश, भरोश यादव, अनवर करीम खान, मोहम्मद सकीर हुसैन। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, मकर संक्रांति को लेकर आपके क्षेत्र में कितनी चहल पहल है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।